हेलो दोस्तों, वेलकम टू मेरा यूट्यूब चैनल Hari Technical. और दोस्तों, मेरे चैनल पर जो नए दोस्त आए हैं, देख रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। उससे क्या होगा, मैं जो फास्ट फास्ट वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन मिलेगा आप लोगों को। आप मेरा latest latest fast fast LED के ऊपर वीडियो आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों। दोस्तों तो आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ एलईडी के ऊपर है। दोस्तों इस एलईडी में आपका प्रॉब्लम मैं दिखा दूं। देखिए ये 12 वाट का एलईडी है और दोस्तों इसका IC नहीं है। देखिए ये 12 वाट का एलईडी है और इसका IC नहीं है। ठीक है, और जब इसका IC नहीं है तो ये जलेगा नहीं। तो दोस्तों मैं इसी को रिपेयर करूंगा, इसलिए इसका सर्किट सब तो ओके है, एलईडी भी ओके है, तो इसको तो फेंक नहीं सकते हैं। तो दोस्तों इसको मैं एलईडी को रिपेयर करूंगा। तो दोस्तों इसका रिपेयर करने का तरीका मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ और इसको इस एलईडी को मैं ओके करूँगा और जलाऊँगा और इसको ठीक करूँगा और इसका सॉल्यूशन निकालूंगा बिना IC वाला। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए मैं इस तरह का एक रेजिस्टेंस ले लूँगा। इसका वैल्यू तो वैल्यू तो पता नहीं चल रहा है, लेकिन मैं इसका कलर कोड आप लोगों को बता सकता हूँ। मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिस पर ए, आप रेजिस्टेंस का कोड निकाल सकेंगे, आप लोगों को पता चलेगा, तो आप याद रखिएगा। तो मैं इसका वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, तो इसका कलर कोड मैं बता दूं, ये देखिए ब्लैक है, ये देखिए ये ब्लैक है, ब्राउन गोल्डन है, फिर ब्लैक है, फिर ब्लैक है और ब्राउन है। तो ये इसका कोड कलर कोड है। ठीक है, इसका वैल्यू पता नहीं चल रहा है, तो आप दोस्तों इसका वैल्यू नहीं, मैं कलर कोड बता दे रहा हूँ, उस तरह से आप देख लीजिएगा। देखिए ब्लैक, गोल्डन, ब्लैक, ब्लैक और ब्राउन। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस एलईडी में देखिए सब कंपोनेंट लगा हुआ है। ये देखिए स्लिप, देखिए इसका IC नहीं है, तो इसको रिपेयर कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों इसमें देखिए मैं वायर जोड़ा हूँ, तो पहले एक इस साइड में दूंगा, इस तरह से एक मैं कनेक्शन कर लूँगा इसका।
दोस्तों ये बारह वाट का एलईडी है। ये देखिए इस तरह से मैं कनेक्शन कर लिया हूँ इस वाला सिरा पर, इस साइड का देखिए इधर में देखिए लाइन लिखा हुआ है, ये न्यूट्रल लिखा है, ठीक है। तो मैं लाइन वाला पर कनेक्शन कर लिया हूँ ये रेजिस्टेंस को। अब मैं एक सिरा जो ये देखिए मैं आप लोगों को बता दूँ, ये देखिए, ये देखिए, ये, ये, ये जो IC का तीन पिन इधर है, बोले सॉरी चार पिन इधर है और चार पिन इधर है। तो मैं ये जो लास्ट वाला है ना, इसमें मैं कनेक्शन करूँगा, इसका इसका कनेक्शन कर लूँ। तो दोस्तों इसका कनेक्शन हो चुका है। अब दोस्तों इसको मैं थोड़ा इसको मैं जला के दिखाऊंगा कि ये जलता है कि नहीं जलता है। तो दोस्तों मैं आपको इस सीरीज लैंप भी दिखाऊंगा। अगर ये अगर ये सीरीज बोर्ड डले जलेगा तो प्रॉब्लम इसमें सर्किट में शॉर्ट है, अगर नहीं जलेगा तो हमारा सर्किट ओके होगा। तो इसको मैं पहले सीरीज में चेक करूंगा, तो चेक करते हैं। तो ये देखिए मेरा सीरीज लैंप, ठीक है। अब मैं इसको टेस्ट करूंगा। तो ये देखिए हमारा ग्लो कर रहा है लाइट, ये देखिए एलईडी हमारा ग्लो करने लगा, ठीक है दोस्तों, ठीक है। ये देखिए एलईडी हमारा ग्लो कर रहा है, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। तो ये मैं सीरीज में चेक किया हूँ। अब मैं दोस्तों मैं इसको डायरेक्ट करंट में दूंगा, डायरेक्ट लाइन में दूंगा। तो देखिएगा, ये देखिए मैं डायरेक्ट लाइन में दे रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इसमें मैं डायरेक्ट लाइन में दे रहा हूँ। तो ये देखिए हमारा एलईडी ये देखिए ग्लो कर रहा है, देख लीजिए दोस्तों, ये डायरेक्ट लाइन में है। और अब मैं फिर सीरीज में दे रहा हूँ, तो ये मैं सीरीज में लगा दिया हूँ। अब देखिए हमारा ये सीरीज में, ठीक है। अब देखिए मैं इसको जला रहा हूँ, ये देखिए हमारा लाइट ग्लो कर रहा है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हमारा सीरीज लैम्प भी नहीं जल रहा है, तो इसका मतलब हमारा सर्किट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, हम इसको जलाने एलईडी को ग्लो कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आ, हमारा जब इसमें सर्किट में प्रॉब्लम होगा, शॉर्ट होगा, तो ये सीरीज जलेगा, ठीक है। तो ये देखिए मेरा कोई ये नहीं है, हमारा सर्किट ओके है। तो ये दोस्तों बिना IC का है, ठीक है दोस्तों, बिना IC का है। मैं इसको अच्छा से तो ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए, ठीक है दोस्तों। Thank you for watch Hari Technical, thanks.